हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं दोस्तों? आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में class 11th का जो है admission form हम फिल करने वाले हैं। कैसे फिल करना है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, पूरी वीडियो देखें दोस्तों, स्किप बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, इसको admission form को अप्लाई करने के लिए आपको इसकी वेबसाइट पे आना होता है और वेबसाइट का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। आप देख सकते हैं एडमिशन्स क्लासेस इन 11th। आप यहाँ पे इस वेबसाइट पे 11th class का एडमिशन भी कर सकते हैं और 6 टू 9th class का भी एडमिशन कर सकते हैं। आप थोड़ा नीचे की ओर आएंगे स्क्रॉल करके तो आप यहाँ देखेंगे admissions in classes 6 to 9th class. मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक, आप उस वीडियो को देख करके एडमिशन कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे 11th class का जो admission form है मैं फिल करने वाला हूँ। तो आप आ, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊँगा कैसे फिल करना है। तो आपको सबसे पहले online एप्लीकेशन form पे क्लिक करना है। जैसे ही आप online एप्लीकेशन form पे क्लिक करेंगे तो आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है ओपन हो जाता है। उसके बाद आपको कुछ बेसिक डिटेल फिल करना है, जैसे कि यहाँ पे कक्षा चूज़ कर लेना है आपको, class 11th class में Commerce, Science, Arts जो भी है आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपने पिछली कक्षा कहाँ से पास किया है वो सेलेक्ट करेंगे करेंगे। उसके बाद अप्लीकेंट का नाम फिल कर देंगे। अगर अप्लीकेंट का नाम मिडल नेम है और लास्ट नेम भी है तो आप इस अलग अलग कॉलम में फिल कर देंगे। तो यहाँ पे लास्ट नेम फिल कर देंगे अगर है तो, नहीं तो आप इसे छोड़ सकते हैं। जो आपका रेड मार्क है वो कंपलसरी आपको भरना है। उसके बाद आपको फादर नेम फिल कर देना है। फादर नेम फिल करने के बाद आपको मदर नेम फिल कर देना है और अप्लीकेंट का डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है। उसके बाद आपको जो 10th class का रिज़ल्ट आया था, किस डेट को आया था, वो डेट आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद आपको जेंडर चूज़ कर लेना है अप्लीकेंट का। उसके बाद आप कैटेगरी चूज़ करेंगे, वर्ग जो आपकी जाति है, जनरल है, ओबीसी है, एसटी है, जो भी आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अगर आप दिव्यांगजन है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो आप नोट अप्लीकेबल कर देंगे। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको रेजिडेंटल एड्रेस सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे टाइप कर देना है आपको एड्रेस, जो भी आपका प्रॉपर एड्रेस है। उसके बाद विधानसभा आपको टाइप कर देना है, सेलेक्ट कर लेना है ऑप्शन से। उसके बाद सिटी, जिस शहर में आप रह रहे हैं। उसके बाद आपका राज्य, स्टेट चूज़ कर लेंगे। उसके बाद आपको स्टेट का जो पिन कोड है वो आप यहाँ पे टाइप कर देंगे। उसके बाद आपके पास लैंडलाइन फ़ोन नंबर है तो वो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको एक वैलिड फ़ोन नंबर फिल करना है, इस नंबर पे एक ओटीपी जाता है तो आप नंबर जो है सही डालें। उसके बाद आपके पास अल्टरनेट मोबाइल नंबर है तो वो भी आप डाल सकते हैं यहाँ पे, कोई दूसरा फ़ोन नंबर हो तो। उसके बाद आपको select nearest school to residence, जो आपके रेजिडेंस में पास में है नियरेस्ट, उसको सेलेक्ट करेंगे स्कूल को। उसके बाद आपको बोर्ड का रोल नंबर आपको टाइप करके आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो आपको यहाँ पे चेक बॉक्स को क्लिक करना है। उसके बाद आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी क्या होगा, उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। मैं यहाँ पे ओ टी पी फिल कर देता हूँ। ओ टी पी फिल करने के बाद आपको नीचे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट क्लिक करेंगे तो आपके सामने लॉगिन आईडी और पासवर्ड जनरेट हो जाता है। आपको इसको कॉपी करके अपने पास रख लेना है ताकि लॉगिन करने में हमें कोई परेशानी ना होए। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक here पे नीचे डाउन में देखेंगे तो आपको क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो आपका जो अगला प्रोसेस है लॉगिन वो ओपन हो जाता है। तो आपको लॉगिन आईडी यहाँ पे फिल कर देना है। लॉगिन आईडी फिल करने के बाद आपको पासवर्ड टाइप कर देना है जो आपको पासवर्ड कुछ देर पहले दिखाया गया था। उसके बाद आपको कैप्चा जो है ऐसे ही फिल कर देना है जैसा आपको दिखाया जा रहा है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सिंपल लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपको जो प्रोफाइल है लॉगिन हो जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पे आना है और आपको लेफ्ट हैंड में नॉन प्लान का जो है लिंक आपको दिखेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे नॉन प्लान, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपने जो रजिस्ट्रेशन किया है वो डिटेल आपको शो हो जाएगा। उसके बाद आपको academic record of previous class जो आपने पिछली पिछली टेंथ क्लास में जो पढ़ा है आपने, वो आपको डिटेल यहाँ पे फिल करना है। तो आपको जो टेंथ का मार्कशीट है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे सब कुछ फिल कर देना है। सब्जेक्ट वगैरह वो आपको फिल कर देना है। मैं आपको फिल करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने फिल कर दिया यहाँ पे। जैसे कि आपको सब्जेक्ट चूज़ करना है, आपको मैक्सिमम कितने मार्क्स में से आपको कितने मार्क्स मिले हैं वो आपको टाइप करके सारा डिटेल, उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने नीचे कुछ ऑप्शन जो है ओपन हो जाते हैं। ये जो ऑप्शन है नीचे वाला जो माइग्रेट है, एस टी ओ बी सी है, कश्मीर से हैं, माइग्रेट हुए हैं, उनके लिए है ये। तो आप अगर माइग्रेट हुए हैं कश्मीर से, S T O B C जो भी है बिलोंग करते हैं तो आपको येस करना है, अगर नहीं है तो आप यहाँ पे नो कर देंगे। मैं यहाँ पे इस ऑप्शन में नो सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको स्ट्रीम चूज़ कर लेना है, आपको 11th class में किस स्ट्रीम में आपको मिलने वाला है। तो पहले आप एलिजिबिलिटी चेक करेंगे, आप एलिजिबल है या नहीं है। मैं यहाँ पे क्लिक करके पहले चेक करता हूँ जो मुझे चाहिए। मैंने यहाँ पे चेक किया कि यहाँ पे सबसे ऊपर दिखाया जा रहा है not eligible for admission in eleventh commerce with math. तो हमें इसमें नहीं मिलेगा तो हम दूसरे में चेक कर लेंगे। इसमें भी एलिजिबिलिटी नहीं मिली है। हमें तीनों ऑप्शन में जो है स्ट्रीम में एलिजिबिलिटी नहीं मिली है। तो हमें लास्ट वाला जो है Commerce विदाउट मैथ उसको सेलेक्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी मिल गई है। तो आपको नीचे सबमिट का बटन भी आपको देखने को मिल जाता है। तो आपको सिंपल करना क्या है, सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है।
जैसे आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको जो प्रीवियस ईयर का था वो आपको दिखाया जाएगा। अगर इसमें गलत हो गया है तो आप यहाँ पे डिलीट करके दोबारा से भर सकते हैं। मेरा डिटेल जो है बिल्कुल परफेक्ट ठीक है, तो आपको अगला स्टेप जो है थर्ड स्टेप कंप्लीट करना है क्लिक करके। उसके बाद आपको 11th क्लास में कौन से सब्जेक्ट चाहिए वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। लास्ट जो है छठा वो ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इसमें गड़बड़ी हो जाए तो आप डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपलोड मार्कशीट पे क्लिक करके आपको यहाँ पे चूज़ फाइल पे क्लिक करके आपको पहले मार्कशीट को सिलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे मार्कशीट को जो सिलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप ऊपर देखेंगे मार्कशीट अपलोडेड सक्सेसफुली, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हमें अगला स्टेप जो है कंप्लीट करना है प्रीव्यू एंड सबमिट पे। तो आप यहाँ पे प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप डिटेल जो है बिल्कुल ठीक तरीके से देख लेंगे, कोई मिस्टेक वगैरह तो नहीं है। उसके बाद आपको यहाँ पे इस चेक बॉक्स को क्लिक करना है। जैसे आप चेक बॉक्स को क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको प्रिंट बटन पे क्लिक करके आपको एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट कर लेना है। उसके बाद अपने पास रख लेना। तो मैं यहाँ से प्रिंट कर लेता हूँ। आई होप कि ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि ऑल नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।